यूपी एनएचएम 5505 vacancy की बहुत बड़ी अपडेट लेके आए। अब यहाँ पे देखिए सवाल उठता है, काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके पास एक्सपीरियंस था, कोविड सर्टिफिकेट जो है बना हुआ नहीं था लेकिन काम किया हुआ था, तो उनके लिए वहाँ पे सर्टिफिकेट नहीं बन पाया, तो उनके लिए बहुत बड़ी समस्या थी, फॉर्म नहीं भर पाए। काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं। और वहीं दूसरी बात क्या है, जो इसकी डेट को लेकर काफ़ी स्टूडेंट्स परेशान हैं कि इसकी डेट एक्सटेंड हो जाए फॉर्म एप्लीकेशन की। क्यों? क्योंकि जो अदर स्टेट के जो भी यूपी के कैंडिडेट थे वो सभी अदर स्टेट का जिनका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट था उसको चेंज करा रहे हैं, तो उम्मीद रख रहे थे वो कि शायद इसकी डेट एक्सटेंड हो जाएगी और वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी जो इसकी नई अपडेट आई है दोस्तों उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। अभी जो है ऑफिशियल न्यूज़ में जो है जानकारी दी गई है इसके रिगार्डिंग, तो उसके बारे में नई अपडेट आप सबके लिए आई है, उसके बारे में आपको बता देता हूँ यहाँ पे। डियर स्टूडेंट्स, जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे अमर उजाला ब्यूरो के द्वारा ऑफिशियल न्यूज़ यहाँ पे जारी की गई है। यहाँ पे देखिए, नियमों के फेर में फंसे नर्सिंग कर्मी अनुभव प्रमाण पत्र न मिल पाने से सीएचओ पद के लिए नहीं कर पाए आवेदन। तो देखिए, उन्होंने काम किया हुआ था लेकिन उनको जो है सर्टिफिकेट ना मिल पाने की वजह से वो जो आवेदन नहीं कर पाए। इसका कारण क्या है यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है। कितनी vacancy थी, 5505 vacancy. दोस्तों ये जो vacancy आपके बार निकाली गई थी इसमें जीएनएम वाले कैंडिडेटों को भी शामिल किया गया है। साथ ही इसमें जो ट्रेनिंग की जाएगी लेकिन अदर स्टेट वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं, आ, केवल वही कैंडिडेट अप्लाई करेंगे जिसमें जिनके पास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट यूपी का होगा। तो इसमें इसी के दौरान जो है यूपी के लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है, सिलेक्शन यहाँ पे काफ़ी लोगों का देखने को मिल जाएगा क्योंकि अदर स्टेट के अप्लाई नहीं होंगे। यहाँ पे जो बात की गई है सर्टिफिकेट ना बनवाने के चक्कर में, आप सबको पता होगा कोविड के जो सर्टिफिकेट थे दोस्तों उसके रिगार्डिंग यहाँ पे जो है आप सबके लिए अलग अलग क्राइटेरिया के नंबर बनाए हुए थे। अगर छः महीने किसी ने काम किया है पाँच नंबर, ठीक है, इस तरीके से एक साल काम किया है दस नंबर और डेढ़ साल काम किया है तो उस तरीके से पंद्रह नंबर मिलने वाले थे। लेकिन सर्टिफिकेट प्राप्त नहीं कर पाने का यहाँ पे कारण बताया है, सीएमओ ने नहीं बनाए अनुभव प्रमाण पत्र, नियम का हवाला देकर कई जिलों में सीएमओ ने नहीं बनाए अनुभव प्रमाण पत्र, तो सीएमओ की गलती बताई जा रही है यहाँ पे। देखिए मैं आपको सारी जानकारी इसमें जो न्यूज़ में आई हुई है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की ओर से सीएचओ की भर्ती की जा रही है जिसमें कोविड ड्यूटी करने वालों को विशेष वरीयता देने का प्रावधान है, ठीक है। इसी के तहत एक अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2022 तक कोविड ड्यूटी करने वालों को सीएमओ ने जारी अनुभव प्रमाण पत्र लगाना होगा। इस आधार पर छः माह से अधिक कार्य पर पाँच फीसदी, एक वर्ष से अधिक पर दस और डेढ़ वर्ष से अधिक पर पंद्रह फीसदी अतिरिक्त अंक देने का प्रावधान इसमें किया गया था, ठीक है। अब देखिए इसकी जो रीज़न बताया जा रहा है सर्टिफिकेट ना मिल पाने का, कोविड गाइडलाइंस के अनुसार किसी भी नर्सिंग कर्मी को सीधे छः माह तक ड्यूटी पर नहीं रखना चाहा। इसमें उन्हें पंद्रह से पंद्रह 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 दिन की ड्यूटी दी गई, फिर इक्कीस दिन की। यह व्यवस्था क्रम के अनुसार बनी रही। ऐसे में एक नोडल अधिकारी ने तर्क किया कि वे एक साथ छः माह का अनुभव प्रमाण पत्र कैसे जारी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बीच बीच में छोड़ छोड़ के काम कर रहे हैं तो उस तरीके से जो एक्सपीरियंस नहीं बनता है वो नोडल जो है अधिकारी ने बताया। भविष्य में कोई मामला कोर्ट पहुंचा तो नोडल अधिकारी को चक्कर लगाने पड़ेंगे, तो उसी के तहत जो है इनका जो है सर्टिफिकेट नहीं बन पाया। इस तरीके से बात की गई है इसमें। तो दोस्तों अभी तक डेट एक्सटेंड की कोई भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं की, जारी की गई है, ठीक है। कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी वो बताई जाएगी। काफ़ी स्टूडेंट्सों को इंतज़ार है कि डेट एक्सटेंड हो जाए, लेकिन नहीं होगी, ठीक है। अगर होगी तो वो भी बता दिया जाएगा आपको एनएचएम के रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन आती है, क्योंकि एक्चुअल में क्या होता है जो एनएचएम के रिगार्डिंग फॉर्म अप्लाई किए जाते हैं उनकी डेट अक्सर एक्सटेंड होती रहती हैं, ठीक है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स किसी भी कारणवश से अप्लाई नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए एक और मौका वहाँ पे दे दिया जाता है। लेकिन इस vacancy में दिया जाएगा या नहीं ये आपको बता देंगे जैसे ही ऑफिशियल न्यूज़ आएगी या फिर अपडेट डाला जाएगा एनएचएम की ऑफिशियल वेबसाइट पर, वो जल्दी से जल्दी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के जो है आपके लिए विशेष जानकारी आपको बतानी थी। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इससे रिगार्डिंग सी एच ओ की 5505 vacancy रिगार्डिंग कोई भी अपडेट में आपको कन्फ्यूज़न है तो वो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं फ्रेंड्स, उसके बारे में आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो जल्दी से आपके लिए बनाया जाएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।